प्रिय विद्यार्थियों, ये कक्षा सात का गणित है, अध्याय आठ, राशियों की तुलना, उसकी प्रश्नावली नौ दशमलव एक है। उसका पहला सवाल है, निम्नलिखित परिमेय संख्याओं के बीच में पांच परिमेय संख्याएं लिखी है। और उसका पहला है सवाल ऋण एक और शून्य। तो ऋण एक और शून्य के बीच में अपनों को पांच परिमेय संख्याएं निकालना है। तो कैसे निकालेंगे? जितनी परिमेय संख्या निकालना हो उससे एक अधिक ले लो। पाँच निकालना हो तो एक अधिक मतलब छः। तो अब ये जो दोनों संख्याएं हैं इनमें छः का गुणा करो और छः का भाग दो। तो ऋण एक जो है उसमें छः का गुणा करा अपनों ने और छः का भाग दिया। उसी प्रकार शून्य में छः का गुणा करेंगे और छः का भाग देंगे। तो देखो क्या आता है, यह आया छः एकम छः, तो ऋण छः बटे छः, और इधर आया छः शून्य शून्य, तो यह आया शून्य बटे छः। अब ये ऋण छः बटे छः और शून्य बटे छः के बीच में देखना है। अब छः के बाद में इनकी संख्याओं को कम करते जाएं तो क्या होगा, देखो यहाँ आ जाएगा ऋण पाँच बटे छः, ऋण चार बटे छः, फिर ये आ जाएगा ऋण तीन बटे छः, फिर आ जाएगा ऋण दो बटे छः, फिर आ जाएगा ऋण एक बटे छः। तब कितनी परिमेय संख्या हो गई, एक, दो, तीन, चार और पाँच। तो ये आप ने पांच परिमेय संख्या निकाल ली। अब हम करेंगे सवाल नंबर दो। देखो ये दूसरे में क्या करना है, इसमें भी पांच परिमेय संख्या निकालना है। तो जैसा बताया था पाँच में एक जोड़ो छः, तो ये ऋण दो है, इसमें छः का गुणा करो और छः का भाग दे दो। और ऋण एक में भी छः का गुणा करो छः का भाग दे दो। तो ये हो गया छः दूनो बारह, तो ऋण बारह बटे छः, और ये आ गया छः एकम छः, ऋण छः बटे छः। अब इनके बीच में संख्याएं देखो, बारह से एक कम करो तो ग्यारह, ग्यारह बटे छः, ऋण ग्यारह बटे छः, फिर ऋण दस बटे छः, फिर ऋण नौ बटे छः, फिर ऋण आठ बटे छः और ऋण सात बटे छः। कितनी संख्याएं हो गई, एक, दो, तीन, चार और पाँच संख्याएं हो गई। ये पांच परिमेय संख्याएं ज्ञात कर ली। यहाँ पर क्या है, ऋण चार बटे पाँच और ऋण दो बटे तीन है। तो यहाँ पर पहले हमको चूंकि इनके हर जो है बराबर नहीं है तो हर बराबर करना पड़ेगा। तो ये पाँच है और ये तीन है, तो इनका लघुत्तम जो होता है वो पंद्रह होता है। पाँच और तीन का लघुत्तम जो है, लघुत्तम समपवर्त एलसीएम जो होता है वो होता है पंद्रह। तो पहले तो इनके दोनों को हर को पंद्रह करेंगे। तो यहाँ पे तीन का गुणा करेंगे, इधर ऊपर भी तीन का गुणा करेंगे।
चार बटे पाँच गुणित तीन और ये गुणित तीन हो गया, और ऋण दो बटे तीन है, ऋण दो बटे तीन, तो यहाँ पर ये पाँच का गुणा करेंगे ताकि हर जो है वो पंद्रह हो जाए। अब ये आ गया चार तिरी बारह, ऋण बारह बटे पंद्रह, और ये आ गया पाँच दूनो दस, ऋण दस बटे पंद्रह। अब दोनों के हर समान हो गए। अब हम क्या करेंगे कि पाँच परिमेय संख्या निकालना है तो छः का, तो छः का ऊपर भी गुणा करो और छः का नीचे भी गुणा करो। यहाँ छः का ऊपर भी गुणा करो और छः का नीचे भी गुणा करो। तो ये कितना हो गया देखो, बारह छंग बहत्तर हो जाते हैं, बहत्तर बटे पंद्रह छंग नब्बे है, और यहाँ आ गया दस छंग साठ बटे पंद्रह छंग नब्बे है। अब पांच परिमेय संख्या निकालने के लिए एक एक कम करते जाओ, मतलब बहत्तर में एक कम करते जाओ, तो ये आ गया इकहत्तर बटे नब्बे, ऋण सत्तर बटे नब्बे, ऋण उनसत्तर बटे नब्बे, ऋण अड़सठ बटे नब्बे, और एक और संख्या ले लो ऋण उनसठ बटे नब्बे। तो ये अपनी परिमेय संख्या हो गई एक दो तीन चार और पाँच। ये पांच परिमेय संख्या ज्ञात कर दी। यहाँ पर दिया है ऋण एक बटे दो और दो बटे तीन, तो यहाँ पर भी ऐसे ही करेंगे। दो और तीन का लघुत्तम जो है, दो और तीन का लघुत्तम कितना होता है, छः होता है। दो और तीन का लघुत्तम समावर्तक होता है छः, तो छः होता है तो पहले इनको छः करेंगे। तो ये लिखा ऋण एक बटे दो और ये लिखा मैंने दो बटे तीन। तो छः का ऊपर गुणा करो, छः का नीचे गुणा करो, छः का ऊपर गुणा करो, छः का नीचे गुणा करो। सॉरी, दो और तीन का लघुत्तम छः है, तो यहाँ पर तीन का गुणा करना पड़ेगा ताकि हर जो है वो छः हो जाए, और यहाँ दो का गुणा करना पड़ेगा जाकि हर छः हो जाए। तो ये तीन एकम तीन आया, तो ऋण तीन बटे छः, और इधर आया दो दोनों चार, तो ये चार बटे छः आया। अब देखो यहीं पर स्पष्ट दिख रहा है, तो ऋण तीन तो ये हो गया ऋण दो बटे छः हो गया, ऋण एक बटे छः हो गया, शून्य बटे छः हो गया, एक बटे छः हो गया, दो बटे छः हो गया और तीन बटे छः हो गया। तो देखो यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः, छः परिमेय संख्या निकल गई। इनमें से कोई सी भी पांच परिमेय संख्या शुरू की पांच या आखिरी की पांच ले सकते हैं अपने उत्तर के लिए।
यह है सवाल नंबर दो, निम्नलिखित प्रतिरूपों में से प्रत्येक में चार और परिमेय संख्याएं लिखी है। तो जो भी प्रतिरूप दिया है इसमें आगे बढ़ा के चार और परिमेय संख्या लिखना है। तो पहला देखें, यहाँ पर है तीन छः नौ बारह, तो ये तीन के पहाड़े हो गए, ऋण सभी में है। तो यहाँ पर लिखा मैंने, इसके आगे तीन चौक बारह तक हो गया है, तीना पंजा पंद्रह, ऋण भी लिखते जा रहा हूँ। फिर तीना पंजा पंद्रह, तीछंग अट्ठारह, तीन सते इक्कीस और तीनों अठो चौबीस, और सबको बटे कर देते हैं। यहाँ पर देखें पाँच का फाड़ा है, पाँच दून दस, पाँच तीरी पंद्रह, पाँच चौक बीस, पाँच झम पच्चीस, पाँच छंग तीस, पाँच सत्ते पैंतीस और पाँच अठो चालीस। ये प्रतिरूप पूरा हो गया। दूसरे में देखो, यहाँ पर ऋण सभी में है और क्रम से संख्याएं लिखी है एक दो तीन, तो आ जाएगा ऋण चार, ऋण पाँच, ऋण छः और ऋण सात। चार लिखना है और अब ये चार का पड़ा है, चार दोनों आठ, चार तिरी बारह, चार चौक सोलह, चारा पंजा बीस, चार छः चौबीस और चार सते अट्ठाईस। ये प्रतिरूप पूरा हो गया। यहाँ पर देखें, ये ऋण एक है शुरू में, उसके बाद में क्रम से दो तीन चार है, तो चार के बाद में क्या आएगा, पाँच छः सात आठ। ये छः के पहाड़े हैं तो शुरू में धन है पर बाद में क्या है, छः दून बारह, छः तीन अट्ठारह, छः चौक चौबीस। अब छः पंजा तीस आएगा पर ऋण का आएगा। छः पंजा तीस, छः चार छत्तीस, छः सत्ते बयालीस, ऋण बयालीस और छः आठों अड़तालीस, तो ऋण अड़तालीस हो गया। यहाँ पर देखो, ये शुरू में धन है, बाकी सब ऋण है, ऊपर शुरू में ऋण है बाकी धन है। तो दो चार छः, दो के पहाड़े हैं, दो दूनो चार, दो तिया छः, तो दो चौक आठ, दो पंजा दस, दो छः बारह और दो सती चौदह, सबके बटे कर देते हैं। तीन छः नौ, ये तीनों ऋण के हैं पर तीन का पहाड़ा है, तीन एकम तीन, तीन दून छः, तीन तीन नौ, तीन चौक बारह, ऋण का कर दिया। तीना पंजा पंद्रह, ये भी ऋण का कर दिया। फिर तीन छः अट्ठारह, ये भी ऋण का कर दिया। और तीन सत्ते इक्कीस, ये भी ऋण का कर दिया। दिया गया आठ बटे ऋण बारह, दस बटे ऋण बारह, बारह बटे ऋण अट्ठारह और चौदह बटे ऋण इक्कीस। तो ये अपनों ने इसी प्रतिरूप में चार परिमेय संख्या और लिख दी है। यह है सवाल नंबर तीन, निम्नलिखित के समतुल्य चार परिमेय संख्याएं लिखिए। समतुल्य मतलब इनके बराबर लिखना है। तो देखो पहले में क्या करते हैं अपन, ऋण दो बटे सात जो है, इसकी अगली वाली संख्या क्या लिखेंगे? ऋण दो बटे सात में दो का गुणा करेंगे ऊपर भी और दो का गुणा करेंगे नीचे भी। ऋण दो बटे सात में तीन का गुणा करेंगे ऊपर और तीन का गुणा करेंगे नीचे। तो ऋण दो बटे सात में चार का गुणा ऊपर, चार का गुणा नीचे। चार परिमेय संख्या लिखना है, एक, दो, तीन, अब चौथी करते हैं। तो ऋण दो बटे सात में पाँच का गुणा करेंगे ऊपर और पाँच का गुणा करेंगे नीचे। तब ये संख्या क्या हो गई? देखो, ये ऋण दो बटे सात तो है ही। अब ये दो दूनो चार, ऋण चार बटे सात दूनो चौदह, फिर ऋण छः बटे सात तिरी इक्कीस और चार दूनो आठ, ऋण आठ बटे सात चौक अट्ठाईस और ऋण ये हो जाएगा ऋण दो पंजा दस बटे साता पंजा पैंतीस। तो ये आ गई चार समतुल्य परिमेय संख्याएं। अब यहाँ पर ऋण पाँच बटे ऋण तीन को देखो, दूसरा मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ इसको, ऋण ये पाँच बटे ऋण तीन है दूसरी संख्या, तो इसमें क्या करेंगे, दो का ऊपर गुणा दो का नीचे गुणा, तो पाँच दूनो दस और दो तिया छः, तो ऋण छः, तीन का गुणा पाँच तिरी पंद्रह और तीन तिरी नौ, फिर चार का गुणा ऊपर भी नीचे भी, तो चारा पंजा बीस और नीचे आएगा चार तिरी बारह, ऋण बारह, फिर पाँच का गुणा पाँच पंजे पच्चीस और पाँच तिरी पंद्रह, ये आ गए चार परिमेय संख्या है। अब चार बटे नौ का देखो, ठीक इसी प्रकार करेंगे, चार बटे नौ तो दिया है, दो का गुणा ऊपर चार दूनो आठ और नौ दूनो अट्ठारह, तीन का गुणा ऊपर चार तिरी बारह और तीन का गुणा नीचे नौ तिरी सत्तावीस, चार का गुणा चार चौक सोलह और ये हो गया चार नमे की छत्तीस, फिर हो गया पाँच का गुणा पाँच चौक बीस और नीचे आ गया पाँच नमे की पैंतालीस। तो ये हो गया समतुल्य चार परिमेय संख्याएं। ये सवाल नंबर चार है, एक संख्या रेखा खींचिए और उस पर निम्नलिखित परिमेय संख्याओं को निरूपित कीजिए। पहली है तीन बटे चार, दूसरी है ऋण पाँच बटे आठ, तीसरी है ऋण सात बटे चार और चौथी है सात बटे आठ। तो यहाँ पर देख ले, तीन में चार का भाग नहीं जाता, मतलब इसका मान एक से कम है। ऋण पाँच बटे आठ में एक आठ का भाग नहीं जाता, ऋण पाँच में आठ का भाग नहीं जाता, तो इसका मान भी एक से कम है। सात में चार का भाग चली जाता है तो इसका मान एक से ज़्यादा है, पर चार दोनों आठ मतलब दो बार भाग नहीं जाता है। सात में आठ का भाग नहीं जाता मतलब इसका मान एक से कम है। तो जो भी मान है वो दो से कम है या धन में दो से कम और ऋण में दो से अधिक, ऐसा है। तो हम पहले संख्या रेखा बना लेते हैं।
ये हमने एक संख्या रेखा बना ली और इसमें हम क्या करते हैं कि भाग बना लेते हैं संख्या रेखा। तो ये बीच में हो गया जीरो, ये जीरो हो गया और इसको कर दिया अपनों ने। अभी यहाँ पर देख लें, देखो तीन बटे चार है तो इसका मान एक से कम है, तो मैं इसको यहाँ पर लेता हूँ। ये धन का एक है इधर और उसी प्रकार ये ऋण का एक इधर है, पर ये मान धनात्मक है और एक से कम है। एक से कम है इसका मतलब इसका मान शून्य और एक के बीच में है। कहाँ है देखें तो शून्य और एक के बीच में एक के कितने भाग करेंगे, चार। तो देखो जीरो के बाद में एक भाग ये, दूसरा भाग ये, तीसरा भाग ये और चौथा भाग, एक दो तीन चार भाग कर दिए। उसमें चार भाग में से कितने भाग है, तीन भाग है, तो ये तीन भाग है, तो ये हो गया तीन बटे चार। तो तीन बटे चार को हमने संख्या रेखा पर निरूपित कर दिया। इसी प्रकार हम देखें ऋण पाँच बटे आठ को, ये हमने देख लिया इसको। यहाँ पर हम क्या करेंगे, पाँच में आठ का भाग नहीं जा रहा है, मतलब इसका मान एक से कम है, पर ये ऋण की संख्या है, तो इसको मैं यहाँ लिखता हूँ जीरो और ये लिख दिया यहाँ पर एक, तो ये ऋण एक है। अब कितने भाग करना है, आठ भाग करना है। तो देखो आठ भाग कैसे करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः और सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये आठ, यहाँ पर जीरो ले लो। आप जब बनाओगे तब स्केल से बनाना तो बराबर नाप हो जाएगा, और न भी तो अंदाज से ही करना है। पाँच में आठ का पूरी तरह भाग नहीं जाता। अब ये आठ भाग हो गए ऋण की तरफ, उसमें से कितने भाग लेना है, पाँच भाग लेना है। तो ये हो गया एक, जीरो के बाद में एक दो तीन चार पाँच, तो ये जो मान आया है ये ये आया ऋण पाँच बटे आठ। अब यहाँ पर देखें ऋण सात बटे चार, अब सात में चार का भाग चले जाता है, चार एकम चार, पर दो बार नहीं जाता। तो यहाँ पर संख्या रेखा कैसे बनाएंगे, देखो ये संख्या रेखा हमने बना ली है। यहाँ पर ऋण में जाएगा, ऋण में जा रहा है एक से ज़्यादा, तो इसको मैं यहाँ पर इस प्रकार से कर लेता हूँ। चलो यहाँ कर लेता हूँ। ये हो गया जीरो और ये हो गया एक और ये हो गया दो, पर ये ऋण में है। अब सात में चार का भाग दो, देखो सात में अपन चार का भाग देते हैं तो क्या होता है, चार एकम चार एकम चार बचते तीन, तो तीन बटे चार, तो एक भाग तो पूरा है, फिर दूसरे भाग में चार भाग करेंगे उसमें तीसरा भाग है। तो देखो जीरो से एक, एक भाग तो पूरा हो गया ऋण में, अब दूसरे एक और दो, दो के बीच में क्या कितने भाग करेंगे, चार भाग, तो एक दो तीन और चार, ये इस प्रकार से ये आधा हो गया, ये हो गया और ये हो गया, तो ये एक भाग, दो भाग और तीन भाग और ये चार भाग। और उसमें से कितने भाग लेना है, तीन भाग लेना है, तो ये तीन भाग जो है ये वाला आएगा, ये ये क्या आएगा, ऋण सात बटे चार। क्यों? क्योंकि इसका एक भाग देखो, एक भाग तो पूरा है, ये एक भाग पूरा है, और फिर दूसरे भाग में चार भाग करें, एक दो तीन और चार, उसमें से तीसरा भाग आएगा। इसी प्रकार सात बटे आठ में देखो, सात में आठ का भाग नहीं जाता, इसका मतलब इसका मान एक से कम है। अब इसी संख्या रेखा पर अगर इसको बनाते हैं तो क्या करेंगे, नीचे एक जीरो और एक के बीच में इसका मान है तो इसके आठ भाग करेंगे, तो ये वन ले लिया, एक ले लिया, अब इसके आठ भाग करें तो अपन इसको ऐसा करते हैं, आधा करा, फिर आधा करा और फिर आधा आधा करते गए। तो देखो यहाँ कितने भाग हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ भाग हो गए। उसमें से कितने भाग है, सात भाग है, तो ये सात भाग ये है, तो ये इसका हो गया सात बटे आठ। ये धन का है इसलिए धनात्मक तरफ ले लिया। तो इस प्रकार हमने इन संख्याओं को, परिमेय संख्याओं को संख्या रेखा पर निरूपित कर दिया है। यह सवाल नंबर पाँच है, एक संख्या रेखा पर बिंदु P Q R S T U A और बी इस प्रकार हैं कि टी आर बराबर आर एस। तो देखो टी आर बराबर आर एस ये इधर की तरफ दे रहा है, ये है टी आर बराबर आर एस और बराबर एस यू बराबर एस यू, मतलब ये तीनों भाग आपस में बराबर है। ए पी बराबर पी क्यू, ए पी बराबर पी क्यू बराबर क्यू बी, ये तीनों भाग भी आपस में बराबर हैं। तो पी क्यू आर और एस से निरूपित परिमेय संख्याओं को लिखिए। तो देखो यहाँ परिमेय संख्या कैसे लिखेंगे, ये जीरो से ऋण एक, ऋण एक तक तो है, अब ऋण एक के बाद में ऋण एक और ऋण दो के बाद में कितने भाग करे हैं, एक दो तीन, तीन भाग करे हैं। तो ये हो गया पहला भाग, तो ऋण एक तो पूरा हो गया, इसके बाद में जो भी आएगा ऋण का आएगा। तो तीन भाग करे हैं, ये तीन भाग करे हैं, उसमें से एक भाग ये है आर, तो ये एक भाग ये हो गया, फिर दूसरा ये भाग है ऋण एक बटे तीन, फिर तीसरा ये भाग है यू, तो ये हो गया ऋण एक बटे तीन। अब अपने को देखो ये है इसका मैंने लिखा है आर का, ये एस तक लिखा है और ये यू तक लिखा है। तो पहले किसके निकालना है, पी के। तो पी का देखो कितना आएगा, पी क्यू आर एस, ये पी क्यू इधर आएगा, बाद में करते हैं इसको। आर एस, पहले आर का देखो, आर का कहाँ तक गया, यहाँ तक गया। तो ऋण एक धन ऋण एक बटे तीन, तो ऋण एक धन मतलब धन ऋण ऋण हो गया, ऋण एक बटे तीन। ये अपन कर रहे हैं आर का। तो आर का एक भाग तो पूरा है, उसके बाद में ये एक बटे तीन है, तो ये अपन जोड़ रहे हैं इसको, मतलब दोनों ऋण के हैं तो ये जुड़ेंगे, तो ये ऋण का आ जाएगा कॉमन एक धन एक बटे तीन, तो ये हो गया तीन एकम तीन और एक चार बटे तीन, तो ये बराबर आ गया ऋण चार बटे तीन। उसी पे ये आर का मान आ गया। अब एस का मान क्या आएगा, ऋण एक बटे तीन और ऋण एक बटे तीन, ये दोनों जुड़ जाएंगे किसमें, ऋण एक में। तो ये लिखा है एस बराबर, इसमें एक और ऋण एक बटे तीन जोड़ दो, तो ऋण एक बटे तीन जोड़ा, तो इनके हर समान है, तो कितना हुआ ये, ये तीन हुआ, चार और एक पाँच, ये ऋण पाँच बटे तीन, तो ऋण पाँच बटे तीन मान किसका आएगा, एस का आएगा। एस का आएगा ऋण पाँच बटे तीन, और आर का मान क्या आ जाएगा, ऋण चार बटे तीन, आर का मान ऋण चार बटे तीन। अब यहाँ पर देखें दो भाग तो पूरे हैं, दो और तीन के बीच में कितने भाग करें, तीन भाग, एक दो तीन, तो ये हो गया, यहाँ पर आया एक बटे तीन, तीन भाग में से एक, फिर यहाँ तक आ जाएगा दो बटे तीन और यहाँ तक आ जाएगा तीन बटे तीन, मतलब ये पूरा हो गया। तो P के निर्देशांक क्या आएंगे, देखो P आ जाएगा दो धन एक बटे तीन, ये P आएगा। और Q क्या आएगा, दो तो पूरे, फिर एक एक बटे तीन और एक बटे तीन, मतलब ये दो बटे तीन हो गया, तो दो धन दो बटे तीन ये आएगा। तो इनका मान कैसे निकलेगा, तीन दूनो छः और एक सात बटे तीन, और तीन दूनो छः और दो आठ बटे तीन, ये इनके मान हो गए। किसके किसके, एस आर पी क्यू के मान हो गए। तो आपने देखा ये कक्षा सात की गणित अध्याय आठ राशियों की तुलना की प्रश्नावली नौ दशमलव एक के सवाल नंबर एक दो तीन चार पाँच बड़े सवाल हैं, इसलिए प्रश्नावली के आधे भाग को अभी कवर कर रहा हूँ, आधे भाग को अगले वीडियो में। अगले वीडियो में रहेंगे सवाल नंबर छः सात आठ नौ और दस। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।